जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी। मैं मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं SaptahikRashifal के बारे में कि 19 दिसंबर से और 25 दिसंबर तक 12 राशियों की क्या स्थिति रहेगी, क्या ग्रह गोचर रंग लाएंगे। और डायरेक्टली हम बताते हैं, ग्रह गोचर को लाग लपेट करके मित्रों नहीं बताते हैं कि ये ग्रह यहाँ भाव में, वो ग्रह वहाँ भाव में। मेरा जो फिलोसफिकल नेचर है मैं डायरेक्ट बताता हूँ। तो डायरेक्ट मेष राशि से मीन राशि पे क्या प्रभाव रहेगा इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। वृषभ राशि के बारे में बात करें यानी टॉरस जिसका है, तो 19 से लेकर और 25 दिसंबर के बीच में भाई आप जल्दीबाजी में काम निपटाने की कोशिश कर सकते हैं या काम को टालने की कोशिश कर सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। इस सप्ताह आप थोड़े विचलित रहेंगे, यानी आपका मन एक वस्तु पे एकाग्रचित तो होगा ही नहीं। साथ ही साथ इस सप्ताह मित्रों के साथ में पार्टी फंक्शन में भी आप जाने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। इस सप्ताह आपका बुधादित्य योग बन रहा है, यानी दो जगह से धन की अच्छी डील हो सकती है, दो जगह से आपको धन लाभ मिल सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। और कहीं ना कहीं इस सप्ताह आप कुछ धन शेयर, स्टॉक मार्केट या कहीं इन्वेस्ट करने वाले हैं, उससे आपको अच्छा रिटर्न भी प्राप्त होगा और रुका हुआ धन भी आपको मिलने वाला है। इस सप्ताह देखा जाए किसी मित्र की सलाह से आप कहीं पर धन निवेश कर सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। और परिवार के किसी फैमिली मेंबर को आप उसकी इच्छा पूरी करने वाले हैं, उसको मोबाइल, उसको गैजेट, उसको कोई उसके काम की चीज़ दिलाने वाले हैं, ऐसा योग भी नज़र आ रहा है। करियर के लिए देखा जाए तो इस सप्ताह बुधादित्य योग बन रहा है, यानी बॉस नया काम आपको दे सकता है। थोड़ा कार्य का प्रेशर आपके ऊपर बढ़ने वाला है, आपके काम की तारीफ भी होगी लेकिन आपको काम का प्रेशर भी दिया जाएगा, यानी वर्कलोड से आप थोड़ा परेशान होंगे, हालांकि आप जल्दीबाजी में काम निपटाने की कोशिश करेंगे। इसी प्रकार से रिलेशनशिप के बारे में बात करें तो इस सप्ताह आपका बहुत नदी पहाड़ों में जाने की यात्रा जो बना रहे थे आप वो कैंसिल हो सकती है, हो सकता है आप ना जाए, ऐसा योग नज़र आ रहा है। या किसी रिसोर्ट में बुकिंग करने की, रहने की जो आपकी प्लानिंग, प्लानिंग थी वो थोड़ा सा आपकी टल सकती है, ऐसा योग इस सप्ताह बन रहा है, जिससे आपका पार्टनर थोड़ा नाराज हो सकता है, लेकिन कुछ समय के बाद वही पार्टनर आप मान भी जाएगा, आपकी मजबूरियां समझेगा। बैठकर पार्टनर को मनाइएगा, बताइएगा क्या मजबूरी है, पार्टनर जरूर मानेगा। कुल मिला के रिलेशनशिप भी इस सप्ताह अच्छा रहेगा, आपके और आपके पार्टनर के प्रति अंडरस्टैंडिंग अच्छी रहने वाली है।